Hello dosto, क्या हालचाल है? Welcome to study scientar. तो दोस्तों लास्ट वीडियो को आप लोगों ने काफी सारा प्यार दिया, ऐसे ही प्यार देते रहो। दोस्तों क्या है ना, हम अपनी बातें कैमरे के जरिए आपके सामने रखते हैं, लेकिन हमारे और आपके बीच में डायरेक्टली कम्युनिकेशन नहीं होता। तो दोस्तों क्या करो, कमेंट करो ताकि आपके मन में क्या है वो हमें पता चले। हम आपके कमेंट को जरूर रिप्लाई करेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो काफी खतरनाक होने वाला है, काफी इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण होने वाला है एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है, इस संरचना को हम बहुत ही आसान और सरल भाषा में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों जो बुक की लैंग्वेज होती है, किताब की लैंग्वेज होती है, उसको गोली मारो, बुक लैंग्वेज को मारो गोली। दोस्तों बुक तो कोई भी पढ़ सकता है, हम यहाँ पढ़ने नहीं पढ़ाने के लिए आए हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पे कीजिए, ताकि हम जैसे ऐसे खतरनाक वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों जहां आप खड़े हो या बैठे हो और जहां मैं खड़ा हूं, तो ये जो सरफेस है ना, ये अर्थ सरफेस है। क्या है? अर्थ सरफेस है, राइट। तो दोस्तों अर्थ के अंदर क्या होता है, अर्थ का आंतरिक पार्ट कैसा है, इसके बारे में आज के वीडियो में हमें स्टडी करना है। दोस्तों ये हमारे अर्थ है। तो दोस्तों ये जो पार्ट दिख रहा है ना आपको, ले दोस्तों यहाँ से लेके यहाँ तक, तो दोस्तों हमें लगभग यहाँ से लेके यहाँ तक ये वाला जो पार्ट है, सेम ये वाला पार्ट, तो इस पार्ट को हमें फुल डिटेल में स्टडी करना है। दोस्तों क्या है ना, आज तक ये जो पृथ्वी का पार्ट है दोस्तों, आज तक ये वाला जो पार्ट है, इसको स्टडी करना साइंटिस्ट लोगों को भी असंभव है। मतलब इसकी जो जानकारी है उस हद तक अभी तक हमें मिल नहीं पाई। हम तो अनुमान लगाते हैं, जो साइंटिस्ट रहते हैं ना, वो साइंटिस्ट अनुमान लगाते हैं, कुछ प्रमाण इकट्ठा करते हो, उसके बेसिस के आधार पर जो साइंटिस्ट लोग हैं, जो भू वैज्ञानिक है, उन्होंने जो हमारे पृथ्वी का आंतरिक भाग है इसको तीन भागों में क्या किया है, तीन भागों में उसका विभाजन किया है। तो दोस्तों जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है, इसके बारे में जो जानकारी है अभी तक सही जानकारी उसकी असंभव है। क्यों असंभव है दोस्तों? तो दोस्तों जैसे ही हमारा जो अर्थ सरफेस होता है ना, ये जो अर्थ सरफेस होता है हमारा, इस अर्थ सरफेस के जैसे हम नीचे जाते हैं, यानी अर्थ सरफेस के अंदर जब हम जाते हैं तो एवरी 32 मीटर, 32 मीटर होता है ना, एवरी 32 मीटर इसका जो टेम्परेचर होता है वो टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से क्या होता है, बढ़ता है। क्या होता है? एक डिग्री सेल्सियस से अर्थ का अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज होता है। तो इसीलिए हमें दिक्कत होती है इसके अंदर तक जाने के लिए। अभी तक जो सबसे बढ़िया ड्रिल किया गया है, यानी बड़ी-बड़ी खदानें होती है ना, दुनिया की अभी तक सबसे बड़ी ड्रिल जो आर्कटिक महासागर है ना, उस, उस आर्कटिक महासागर में कोला नाम का क्षेत्र है, उस कोला नाम के क्षेत्र में 12 किलोमीटर की अभी तक सबसे बड़ी ड्रिल की गई है।
ज्वालामुखी के उद्गार से हमें लगभग पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में 60 किलोमीटर की जानकारी मिलती है। कितनी? 60 किलोमीटर की जानकारी ज्वालामुखी के उद्गार से मिलती है। तो दोस्तों जो भूवैज्ञानिक है उन्होंने पृथ्वी का जो अंतरंग है, मतलब अर्थ सरफेस से लेके जो पृथ्वी का सेंटर होता है, ये वाला जो सेंटर होता है, यहाँ तक का जो भाग है, आंतरिक भाग, इसे भूवैज्ञानिकों ने तीन भागों में विभाजित किया है। कितने? तीन भागों में विभाजित किया गया है। तो दोस्तों सबसे पहला जो पार्ट होता है उसे भू परपट्टी कहते हैं, दूसरे वाले को मेंटल कहा जाता है, और जो तीसरा होता है लगभग यहाँ से शुरू होता है और केंद्र तक जाता है, और केंद्र तक जाता है, उसे क्रोड कहा जाता है। तो दोस्तों इसके अंदर क्या है हम डिटेल में स्टडी करते हैं। सबसे पहला जो पार्ट है भूपट्टी, ये जो पार्ट होता है ये ठोस परत होती है। कैसी होती है? ठोस परत, मतलब ये अर्थ सरफेस होता है लगभग 35 किलोमीटर बिलो। तो दोस्तों जो ये अर्थ सरफेस है ना, सरफेस ऑफ अर्थ, तो ये जो अर्थ सरफेस है इस अर्थ सरफेस के बिलो अबाउट 35 किलोमीटर जो पार्ट है उस पार्ट को क्या कहा जाता है? भूपर्पट्टी कहा जाता है, क्रस्ट कहा जाता है। दोस्तों ये कैसा होता है? ये ठोस परत होती है। कैसी होती है दोस्तों? ये ठोस परत होती है, पृथ्वी का बाहरी भाग होता है। क्या होता है? पृथ्वी का बाहरी भाग होता है। और इसकी जो मोटाई होती है वो महासागरों में कम होती है। महासागरों में इसकी मोटाई क्या होती है? कम होती है। और जो महाद्वीप होते हैं, महाद्वीप में इसकी जो मोटाई होती है वो मोटाई बढ़ती है। महाद्वीपों में इसकी मोटाई बढ़ती है। दोस्तों ये जो होती है ना दोस्तों, ये जो क्रस्ट होता है, ये क्रस्ट सिलिका और एल्यूमिनियम से बना होता है। और ये जो दोस्तों क्रस्ट होता है, ये जो लेयर होता है, ये लेयर सिलिका और एल्यूमिनियम से बना होता है, इसीलिए दोस्तों इसे सियाल कहा जाता है। दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, ये जो पार्ट होता है सिलिका और एल्यूमिनियम से बना होता है। किसे? एसआई। एसआई का मतलब सिलिका और एल्यूमिनियम, एल एल्यूमिनियम इससे बना होता है, इसीलिए दोस्तों इसे सियाल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सियाल कहा जाता है। साथ ही साथ दोस्तों इसको लिथोस्फीयर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लिथोस्फीयर। तो इसके दो नाम है, पहला क्या है? सियाल, सिलिका और एल्यूमिनियम से बना होता है, इसीलिए दोस्तों इसे सियाल कहते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों भूपर्पट्टी को लिथोस्फीयर भी कहा जाता है। तो आपको ये बात ध्यान में रखना है, इसके बारे में आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। दोस्तों इसका जो घनत्व है वो लगभग 2.7 ग्राम है। और दोस्तों इसकी जो गहराई है, मतलब इसकी जो गहराई है ना, ये लगभग 35 किलोमीटर है। कितनी? 35 किलोमीटर है, आपको ध्यान में रखना है। Then दोस्तों हम बात करते हैं मेंटल की। किसकी दोस्तों? मेंटल की। ये जो भाग है ना दोस्तों, लगभग जो भूपर्पट्टी है, अर्थ क्रस्ट है ना दोस्तों, मतलब ये जो क्रस्ट है, क्रस्ट के नीचे ये परत लगभग 35 किलोमीटर से शुरू होती है और 2890 किलोमीटर तक इसकी क्या है, गहराई है। इसे दोस्तों मेंटल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मेंटल कहा जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो ये लगभग जो क्रस्ट का निचला भाग होता है, क्या होता है, क्रस्ट का निचला भाग होता है, और ये बेसाल्ट जो पत्थर होते हैं ना, बेसाल्ट पत्थरों से ये बना होता है। किससे? बेसाल्ट पत्थरों से बना होता है। कुछ जो पार्ट होता है, मतलब जो इनर मेंटल होता है, मतलब ए वाला पार्ट, मतलब नियर बाय क्रोड के वाला जो पार्ट होता है ना, ये थोड़ा सा कैसा होता है, लिक्विड होता है। कैसा होता है? लिक्विड फॉर्म में होता है। कैसा होता है? लिक्विड फॉर्म में। लेकिन जो आउटर वाला पार्ट होता है, मतलब लगभग जो क्रस्ट के बिलो जो पार्ट होता है वो कैसा होता है, सॉलिड पार्ट होता है। कैसा होता है? सॉलिड पार्ट होता है, ठोस वाला पार्ट होता है। मतलब लगभग अगर देखा जाए तो थोड़ा सा सॉलिड लिक्विड वाला ये पार्ट होता है। तो दोस्तों ये जो मेंटल होता है, ये मेंटल का निर्माण सिलिका और मैग्नीशियम से होता है। किससे? सिलिका और मैग्नीशियम। सिलिका और मैग्नीशियम से बना होता है। इसीलिए दोस्तों इसे सीमा कहा जाता है। क्या दोस्तों कहा जाता है? सीमा कहा जाता है, सीमा कहा जाता है। मतलब जो मेंटल होता है ना, मेंटल को सीमा कहा जाता है। सीमा क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों ये जो मेंटल होता है वो सिलिका और मैग्नीशियम से बना होता है, इसीलिए दोस्तों उसे सीमा कहा जाता है। साथ ही साथ दोस्तों इसका दूसरा भी नाम है, इससे पायरोस्फीयर भी कहा जाता है। क्या? पायरोस्फीयर भी कहा जाता है। दोस्तों इसका जो घनत्व है, घनत्व की बात करें तो लगभग तो 2.9 से लेके 4.75 ग्राम का इसका घनत्व है। तो एग्जाम्स में इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों ये जो मेंटल होता है ना, ये मेंटल ज्वालामुखी का स्रोत होता है। मतलब जो ज्वालामुखी होती है ना, इससे वो क्या होते हैं, बाहर निकलते हैं। इससे वो ज्वालामुखी का मुख्य केंद्र जो होता है वो मेंटल में स्थित होता है। आपको ध्यान में रखना है, मेंटल ज्वालामुखी का स्रोत होता है। Then हम बात करते हैं क्रोड के बारे में। तो इसका जो निर्माण होता है, मतलब ये जो पार्ट होता है लगभग जहां मेंटल खत्म होता है, मतलब यहाँ मेंटल क्या होता है, खत्म होता है। तो मेंटल के जो नीचे वाला पार्ट होता है, मतलब यहाँ से शुरू होके सेंटर तक, यहाँ तक जो पार्ट होता है उसे दोस्तों क्रोड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्रोड कहा जाता है। तो दोस्तों ये जो पार्ट होता है वो निकेल और लोह से बना होता है। किसे? निकेल।
एन आई प्लस लोह यानी फेरस एफ ई। तो दोस्तों इसीलिए इसे निफे कहा जाता है। क्या? निफे भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? निफे। एन आई मतलब निकेल और एफ ई मतलब फेरस यानी लोह। तो ये जो पार्ट होता है निकेल और लोह से निर्माण होता है। तो दोस्तों इसीलिए इसको निफे भी कहा जाता है और साथ ही साथ इसको बेरिस्पेयर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बेरिस्पेयर कहा जाता है। दोस्तों इसकी घनत्व की बात करें तो इसका घनत्व तेरह ग्राम है। कितना? तेरह ग्राम इसका घनत्व है। और दोस्तों ये जो पार्ट होता है ना दोस्तों, ये पार्ट इसका केंद्रीय भाग कैसा होता है? द्रव अवस्था में होता है, लिक्विड में होता है। कैसा होता है? लिक्विड में होता है। लिक्विड में इसका ये वाला पार्ट लिक्विड में होता है। कैसा होता है? जो क्रोड होता है ये क्रोड लिक्विड में होता है। कैसा? लिक्विड में होता है। तो दोस्तों जो भूवैज्ञानिक होते हैं ना, वो खाली इसका अनुमान लगा रहे हैं। क्या अनुमान लगा रहे हैं? यानी एक्चुअल ये ऐसा है या नहीं है इसके बारे में कोई गारंटी नहीं है, मतलब इसके साथ ठोस सबूत नहीं है, हम अंदाजा लगा सकते हैं। मतलब जो भूवैज्ञानिक है ना वो अनुमान लगाते हैं, कई सारे भूवैज्ञानिक इकट्ठा होते हैं, उनका जो केस स्टडी होता है उसके बेसिस के आधार पर उन्होंने पृथ्वी की आंतरिक संरचना को उन्होंने क्या किया है, स्पष्ट किया है। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों ये जो क्रोड वाला लास्ट वाला जो पार्ट है, इसकी जो गहराई होती है, मतलब जहां से मेंटल खत्म होता है 2890 किलोमीटर से 2890 किलोमीटर यानी लगभग 2900 किलोमीटर से इसकी शुरुआत होती है और अंत तक इसकी अगर गहराई देखी जाए तो कितनी होती है, 6378 इसका डेप्थ होता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो वीडियो अगर पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।